Hello everyone and welcome to YouTube channel Genius Expert. और आज हम यहाँ पे प्रूव करने वाले हम लोग Bernoulli's Theorem को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो कुछ पॉइंट्स होते हैं Bernoulli's Theorem को, ठीक है, कुछ मेन पॉइंट्स जो हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको एक डायग्राम बनाना पड़ेगा और ये डायग्राम क्या है, कोई भी इन दोनों में से दो एंड में से किसी एक को छोटा रखना है और दूसरे को बड़ा, ठीक है। तो आपको यही करना है। जैसे आपका देखिए यहाँ पे हम मान लेते हैं, ठीक है, इस डायग्राम को इस तरह बनाया जाए, ठीक है। सो आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये यहाँ आपका कुछ हाइट ग्राउंड से, ठीक है, तो ये ग्राउंड से आपका ये हाइट हो गया और ये हम मान लेते हैं एच वन, ये हम मान लेते हैं एच टू, और इसका जो है आपका कुछ प्रेशर लग रहा है इसके ऊपर पी वन, और इधर से जो प्रेशर लग रहा है पी टू, ठीक है। इसका एरिया हो गया ए वन, इसका वॉल्यूम हो गया वी वन, यहाँ पे एरिया ए टू और यहाँ पे वी टू वॉल्यूम, ठीक है। क्लियर है इतना बात तो। सो, अब आप देखिए यहाँ पर अब अच्छे से आ रहा होगा नज़र, ठीक है, अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ये डायग्राम बनाया। तो यहाँ पे आपको देखनी है, सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आता है from the, from the equation of continuity, ठीक है, ये हम लोग देखेंगे इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या होता है, ठीक है। कंटिन्यूटी क्या होता है इसमें, इसमें होता है आपका, सपोज मान लीजिए यहाँ का एम वन अगर हम मास मान लेते हैं, यहाँ का हम एम टू मास मान लेते हैं, तो क्या होगा, एम वन बराबर एम टू होगा, और ये हम मान लेते हैं कोई कैपिटल एम है हमारा, ठीक है, मतलब क्या दोनों ही बराबर होंगे। सिंपल सी बात है, वाटर लीजिए या फिर कोई, कोई भी ऐसे लिक्विड पार्टिकल्स आप लीजिए, ठीक है, कुछ भी आप लेंगे लिक्विड में, ठीक है, वाटर ले लीजिए, किरोसिन ले लीजिए, अल्कोहल ले लीजिए, ईथर ले लीजिए, कुछ भी एनीथिंग, बट वो लिक्विड होना चाहिए। वो आप लिए हैं तो यहाँ पे आपको पता है कि उसका कुछ डेंसिटी होगा, और आपको पता है कि जो डेंसिटी ऑफ वाटर अगर हम बोलते हैं तो वाटर ही बोलते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हाँ इस पॉइंट में डेंसिटी कुछ होगा, इस, इस पॉइंट में डेंसिटी कुछ और होगा, नहीं।
ऐसा नहीं। तो मास भी तो एक ही है ना, वाटर का जितना मास होगा, ठीक है, वो तो सेम है। अच्छा यहाँ पे अब काफ़ी लोग ये दिमाग लगाते हैं कि अगर आपने बॉटल को इस तरफ़ रखा है तो इस तरफ़ का मास ज़्यादा होगा, इस तरफ़ का कम होगा, ठीक। तो हम यहाँ पे इक्वेशन ऑफ़ कंटिन्यूटी बोलता है कि इसका मास इस साइड वाले का और इस साइड वाले का मास दोनों बराबर, एक एम मान लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो इतना समझ में आया, ओके। तो यहाँ से हमने क्या किया, rho V one equals to rho V two equals to हम दिखा दिए कैपिटल एम। अब ये क्यों दिखा है, देखिए बहुत ही ईजी है समझना। देखिए हम लोग पढ़ते हैं density is equal to mass by volume, तो हमने क्या किया, volume into density equals to mass, ठीक है, यही किए सिंपल। इसको जो हम लोग नीचे को ऊपर भेज दिए, ठीक है, तो डिवाइड में था मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो जाएगा, ये सब बेसिक चीज, ठीक है। तो ये बिल्कुल वहीं से आया है और ये आपको लिखना है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि छोड़ देना, ये रीजन है क्यों ऐसा आया है, ठीक है। तो देखिए ये जो आपको हम बता रहे हैं ना प्रूफ, इससे ज़्यादा शॉर्ट आप कहीं पे नहीं देखिएगा। बुक में अगर आप देखेंगे तो बहुत लंबा चौड़ा डेरिवेशन आपको मिलेगा, बुक खोल के देख लीजिएगा, यकीन नहीं हो रहा है तो, ठीक है, बुक खोल के देख लीजिएगा, बहुत लंबा चौड़ा डेरिवेशन मिलेगा। लेकिन ये जो डेरिवेशन हम बता रहे हैं बहुत ही शॉर्ट है एंड शॉर्ट होने के साथ साथ पूरा जो है आपका लैंग्वेज के साथ है कि आपको मीनिंगफुल है, मतलब एक ही वर्ड में आपको सब कुछ कह रहा है, ठीक है। एक लाइन आप लिखोगे उसी में आपको सब कुछ, सारी बातें क्लियर हो जाएगी, तो आपको लंबा चौड़ा और ज़्यादा कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फुल मार्क्स यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका हम लोग क्या कर लेते हैं, अब यहाँ पे से V1 और V2 को भी बराबर दिखा देते हैं, और ये बराबर कैसे होगा, तो मास बाय हमारा डेंसिटी के बराबर, ठीक है। डेंसिटी दोनों में सेम है, दोनों में से हम कोई भी एक डेंसिटी ले लेंगे कॉमन और उसको नीचे लेकर आ गए, ठीक है, डिवाइड कर दिए। बेसिकली हमें वॉल्यूम चाहिए था तो हम लोग यहाँ से ऐसे कर सकते हैं, ठीक है ना, ये सब पता है, ठीक है। तो यहाँ से हम अब लगाएँगे pressure, from pressure, pressure energy, from pressure energy से आपका यहाँ से फॉर्मूला आता है P one V one is equal to P two V two. इस पे हम लोग बहुत सारे न्यूमेरिकल्स कर चुके हैं, एक दो तीन नहीं, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स कर चुके हैं ऑलरेडी। थर्मोडायनेमिक्स कंप्लीट हो चुका है, उसके ऊपर फॉर्मूलाज का शॉर्ट ट्रिक भी आ चुका है कि कैसे आप सारे फॉर्मूलाज विद इन आपका जस्ट अ सेकेंड में आपको याद कर सकते हैं आप, ठीक है। तो वो सब हमारा कंप्लीट हो चुका है। ये है आपका चैप्टर थर्मल प्रॉपर्टी से और इसका भी आपका कंप्लीट हो चुका है फॉर्मूला वगैरह, ठीक है। चलिए क्वेश्चंस भी हम लोग सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। तो ठीक है, क्वेश्चंस तो का तो कभी ख़त्म नहीं होगा, एंडिंग नहीं है, डेली आपका अपलोड होता जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चंस आपका डेली अपलोड हो रहा है, मैथ से, फिजिक्स से हो चाहे या केमिस्ट्री से, ठीक है।
तो आपका डेली अपलोड हो रहा है, प्रैक्टिस कर सकते हैं आप, ठीक है। तो आप चैनल पे क्लिक करके वहाँ से आप वीडियोस पे जाके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में भी होगा, देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अब आते हैं इस क्वेश्चन में, आप काफ़ी लोग के मन में ही सवाल आ रहा होगा कि प्रेशर एनर्जी क्यों लगाएँगे हम। अब ये सब पॉइंट भी क्या याद रखना होगा? बिल्कुल भी नहीं। देखिए हम बोले थे शुरुआत में ही कि कुछ पॉइंट्स है आपको हम बताएँगे जो याद करना है वीडियो के दौरान, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट होता है इनकम्प्रेसिबल, यानी कि कंप्रेस नहीं हो सकते हैं, ठीक है। इनकम्प्रेसिबल, कंप्रेसिबल पता है कौन कौन से होते हैं? सॉलिड एंड गैस नहीं, लिक्विड एंड गैस। सॉलिड तो हार्ड होता है, ठीक है, सॉलिड क्या होता है? हार्ड होता है, उसमें भी थोड़ा मोड़ा कंप्रेस होता है, बट वो इतना होता है, मतलब इंटरनली होता है कि वो हम देख नहीं पाते और नहीं ऑब्जर्व कर पाते, और इसलिए हम लोग मानते हैं कि सॉलिड इज अ हार्ड, ठीक है, and it has no compression, ठीक है, कंप्रेस होता ही नहीं है वो, ऐसा हम लोग मान के चलते हैं कि वो इनकम्प्रेसिबल है, ठीक है, बट एक्चुअली में अंदर ही अंदर उसके अंदर कंप्रेसिबल होता है, ठीक है, कंप्रेस होता है। खैर हमें सॉलिड के बारे में यहाँ नहीं जानना है, हमें जानना है यहाँ पे गैस और लिक्विड के बारे में बातें हो रही है। गैस और लिक्विड में क्या होता है? कंप्रेस होता है। चाहे आप देखिए बैलून है, बैलून के अंदर एयर भर दीजिए, हीलियम गैस भर दीजिए और उसको आप क्या कीजिए, दोनों तरफ से प्रेशर लगाइए, प्रेशर लगाइए, ज़्यादा प्रेशर लगा दीजिएगा वो ब्लास्ट कर जाएगा, फट जाएगा बैलून आपका, ठीक है। तो वो क्या है, उसमें क्या हो रहा है, प्रेशर बढ़ने से वो ब्लास्ट कर गया। मतलब क्या कि ये जो है कंप्रेस होता है, कंप्रेस कर रहे हैं ना हम, कंप्रेस करते जा रहे, कंप्रेस करते जा रहे और एक टाइम आया ब्लास्ट हो गया। लिक्विड के केस में भी ऐसा ही होता है, ठीक है, तो लिक्विड में भी कंप्रेस होता है। अब बहुत सारे जो है एग्जाम्पल्स हैं आपके डे टू डे लाइफ में, ठीक है। तो खैर हमें जो है चैप्टर पढ़ाना नहीं है, यहाँ पे हमें डेरिवेशन करना है। तो डेरिवेशन में देखिए आपका क्या होगा, इनकम्प्रेसिबल और दूसरा हो जाएगा स्ट्रीमलाइन, ठीक है। स्ट्रीमलाइन क्या, फ्लो हो रहा है, जस्ट कंटिन्यूअसली फ्लो हो रहा है, फ्लो हो रहा है, स्ट्रीमलाइन, ठीक है, क्लियर है बात। ओके, थर्ड हमारा पॉइंट आता है इसमें नॉन विस्कस वाला पार्ट, ठीक है, ये नॉन विस्कस होता है, ठीक, ये उतना मायने नहीं रखता, ठीक है। ये तीन पॉइंट्स है। अच्छा, ये जो है और इसके बाद अब ये जो चौथा पॉइंट है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको आप बिल्कुल अच्छे से क्या करेंगे, बाय हार्ट लर्न करेंगे। तो ये क्या है आपका फॉर्मूला, देखिए क्या होता है, potential energy plus kinetic energy plus plus यहाँ पे प्रेशर एनर्जी, ये तीनों को प्लस करके हमारा आता है Bernoulli's Theorem, ठीक है। बीटी हम लिख दे रहे हैं यहाँ पर, एक शॉर्ट फॉर्म में Bernoulli's Theorem है ये, ठीक है। तो Bernoulli's Theorem आपका मिलेगा potential energy plus kinetic energy plus का आपका प्रेशर एनर्जी को प्लस करने पर, sum of all these energies, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे प्रेशर एनर्जी लगा निकाल रहे हैं, तो P one V one is equal to P two V two हो गया। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, प्रेशर एनर्जी से हम इस वी को हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। देखिए कोई भी चीज़ हम लोग को निकालने का मकसद क्या होता है, उसको अगले नेक्स्ट इक्वेशन में कहीं ना कहीं तो हमें उसको यूज करना है, वरना क्यों निकालेंगे हम, वरना छोड़ देंगे इसी तरह, ठीक है। तो यहाँ पे हमें अब यहाँ निकाले हैं चूँकि, तो अब इसको यूज करना पड़ेगा we one और we to में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, पी वन तो एज it is रहेगा और यहाँ हम लोग एम बाई रो लिख देंगे इक्वल्स टू हमारा पी टू और यहाँ एम बाई रो हो जाएगा। क्लियर है बात इतना? अच्छा, तो ये ब्रैकेट को हटा देंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक ही है, दो रहता तो हाँ हम ब्रैकेट को यूज कर सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ब्रैकेट अगर आप दे भी रहे हैं ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मतलब इस तरह से अच्छा दिखता है बस, और कुछ नहीं, और कोई मतलब नहीं है इस तरह लिखने का कि ब्रैकेट हटा के लिखो, ठीक है, या अंदर लिखो, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ से हम लोग देखिए अब ये चीज़ निकाले, अब हम लोग निकालेंगे इसका चेंज। अच्छा, यहाँ इंपॉर्टेंट बात ये बात रखने का है याद कि आप जो भी चेंज निकालेंगे, हर किसी का चेंज निकालना हो, काइनेटिक एनर्जी निकाल रहे काइनेटिक एनर्जी का चेंज, पोटेंशियल एनर्जी निकाले पोटेंशियल एनर्जी का चेंज। यहाँ पे देखिए प्रेशर जो है किसका ज़्यादा है, यहाँ पे आपका P1 जो है यहाँ पर क्या है, ज़्यादा है P2 से, और V1 की बात करेंगे तो ये कम है और V2 ज़्यादा है, ठीक है। क्लियर है बात? देखिए यहाँ पे आते आते क्या होगा, बहुत ज़्यादा फोर्स लग रहा है बट प्रेशर नहीं लग रहा, ठीक है। तो P2 हो गया कम, यहाँ पे P1 हो गया ज़्यादा। इनिशियली इसका प्रेशर क्या होता है, ज़्यादा होता है वाटर का, ठीक। एज्यूम कर रहे हैं कि वाटर है उसके अंदर, ठीक है, वाटर यहाँ से यहाँ गिर रहा है, ठीक है, एज्यूम करके चल रहे हैं हम लोग, एजम्पशन है हमारा, ठीक है। इतना बात क्लियर है। अच्छा, तो यहाँ पे P1 का हम समझ गए और V1 V2 का हम लोग को क्या समझना है ये भी हमारे बात क्लियर हो गया है, ठीक है। तो क्लियर हो गया ये कि वी कैसे निकलता है, आपको सिंपल सी बात है ना, लॉजिक लगाइए। ये आपका हो गया फॉर्मूला, ये होता है, ठीक है। अच्छा, एक फॉर्मूला होता है V into ए, ऐसा कुछ लिखते हैं हम लोग, जिसका ए बड़ा उसका प्रेशर बड़ा होता है। तो यहाँ ए किसका बड़ा है किसका ए छोटा है वो हमें नहीं देखना है, सिंपल समझना है। We one जो है आपका क्या होगा, यहाँ पे छोटा होगा, क्यों? क्योंकि जो वॉल्यूम होगा यहाँ पर वॉल्यूम कम, क्योंकि प्रेशर वहाँ पे क्या हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, इसीलिए, ठीक, समझ गए बात। अच्छा, यहाँ पे हम लोग चेंज इन प्रेशर एनर्जी निकालेंगे। प्रेशर एनर्जी तो ये क्या निकल के आएगा? माइनस कर देंगे दोनों में से। दोनों में कॉमन क्या आ जाएगा आपका वो देखेंगे। तो देखिए एम बाई रो कॉमन आ जाएगा और P one minus P two रह जाएगा, ठीक? अब हम लोग इसी तरह हम लोग निकालेंगे काइनेटिक एनर्जी के लिए। तो यहाँ क्या आ जाएगा? फॉर काइनेटिक एनर्जी तो के ई वन के वन कितना आ जाएगा? Half M V square M और वी स्क्वायर तो we to का स्क्वायर, ठीक है? ये आप वन के लिए ले रहे हो तो वन का ले लेंगे यहाँ पर, ठीक है? क्लियर है इतना बात? फाइन। दूसरा हम लोग ले लेंगे के टू के लिए तो यहाँ पे आ जाएगा हाफ़ एम वी टू का स्क्वायर, ठीक है? तो यहाँ पे चेंज निकाल लेंगे अब हम, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, तो ये हाफ़ एम और यहाँ पे we to का स्क्वायर माइनस we one का स्क्वायर, ये आ जाएगा, ठीक है? क्लियर है इतना बात? देखिए अब आपको शाइन कर रहा बोर्ड, ठीक किया जाए। चलिए अब आपको समझ में आ रहा होगा, क्लियर हो गया इतना बात, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी भी निकालेंगे। हमारी रिक्वायरमेंट क्या है, यहाँ पर हमें तीनों चीज चाहिए, पोटेंशियल एनर्जी भी, काइनेटिक एनर्जी भी और प्रेशर एनर्जी भी, ठीक। इसीलिए हम लोग ये सब निकाल रहे हैं। For kinetic energy P one क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा एम जी एच, तो एम जी एच वन, ठीक है। और यहाँ पे पी ई अगर हम टू के लिए निकालेंगे तो एम जी एच टू, ठीक। अब हम लोग इसके लिए चेंज निकालेंगे, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या आ जाएगा, एम जी कॉमन और यहाँ पे एच वन, देखिए इसमें हाइट किसका सबसे ज़्यादा है, पहले ये देखिए, तो एच टू का ज़्यादा है, H two minus H one हो जाएगा। क्लियर है बात, आ गया, इतना काम कर लिए, ओके। तो अब हम लोग यहाँ पे लगाएँगे according to law of conservation law, यानी कि वर्क एनर्जी कंजर्वेशन हम लोग यहाँ पे लगाएँगे। क्या लिखेंगे यहाँ पर, according according to according according to work energy conservation, ठीक है, वर्क एनर्जी कंजर्वेशन क्या होता है आपका यहाँ पर, तो देखिए बहुत ही सिंपल सा चीज जो हम अभी आपको बताए समझाए, क्या चेंज इन इक्वल टू का साइन दे देते हैं, ठीक है। तो change in kinetic energy plus change in potential energy का सम, ठीक है, दोनों का सम कर देंगे और आपका निकल के आ जाएगा, बहुत इजी है। यहाँ पे प्लस का साइन लगा है, ठीक है, ओके। तो अब हम लोग यहाँ पे क्या कर लेंगे, देखिए, बहुत ही इजी है इसको निकालना। यहीं से आपका थोड़ा सा स्टेप चलेगा, चार स्टेप चलेगा बेसिकली और फिर प्रूफ हो जाएगा। ठीक है तो यहाँ पे क्या कर लेंगे हम लोग? जो जो है बस यहाँ पे पुट करना है ना, बस बस वही इतना काम करना है और आपका सॉल्व हो जाएगा। देखिए तो यहाँ पे देखते जाइए, यहाँ पे P1 one minus P two और यहाँ पे आया है m by रो यही आया है तो हमारा ये कहाँ से आया है? प्रेशर एनर्जी वाला से, ठीक है? प्रेशर एनर्जी वाला से आया है। तो अब देखिए ये आया इक्वल्स टू हम लोग क्या कर लेंगे यहाँ पर? यहाँ पे हमारा change in kinetic energy kinetic energy check करेंगे कितना है। तो ये है आपका हाफ़ ये वाला। हाफ़ यहाँ पे आ गया हाफ़ एम और यहाँ we to का स्क्वायर माइनस we one का स्क्वायर प्लस कर देंगे हम लोग यहाँ पर ये वाला, ठीक है? चेंज इन काइनेटिक एनर्जी देखिए तो एम जी और यहाँ पे H two minus H one अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें से देखिए मास हमारा कॉमन आ रहा है। कॉमन आ रहा है जो उसको हटा लेंगे, ठीक है? तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि P1 one minus P two ठीक है? और हम लोग इसको क्या कर लेते हैं, जो नीचे है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ पढ़े हैं ना, हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग क्या किए, जो रो है इसको दोनों के साथ बांट दिए, ठीक है? और वैसे भी यहाँ पे क्या है, आपका ब्रैकेट लगा हुआ, ब्रैकेट लगा हुआ मतलब ये दोनों के साथ लगेगा, तो हम लोग यहाँ पे दोनों के साथ लगा दिए, ठीक है? और ये जो है मास हम लोग कॉमन ले लिए, ठीक है? चूँकि हमें कैंसिल करना है तो मास, और यहाँ पे एक बड़ा ब्रैकेट लगाए हैं और हाफ, और यहाँ पे हम लोग लिखे हैं V two minus V one और यहाँ पे स्क्वायर लगाए सभी का, ठीक है? और प्लस का हम लोग किए हैं यहाँ पे G H two minus G H one. ये कैसे आया? ये हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जी को, इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि ब्रैकेट लगा है। ब्रैकेट नहीं लगा होता तो सिर्फ़ एक के साथ होता, ठीक है? यहाँ पे ब्रैकेट लगा हुआ है तो अंदर अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है? क्लियर बात? ये m जो है हम कॉमन ले लिए, इसमें से भी, इसमें से भी, इसीलिए हम लोग m बाहर लिखे हैं। चलिए इतना नोट कर लीजिए आप, जल्दी से पॉज कीजिए, नोट कीजिए। हम यहाँ से पूरा इरेज करेंगे चूंकि, ठीक है? थोड़ा सा टाइम दे रहे हैं, टेक टाइम, ठीक है? बट इतना जल्दी तो आप लिख नहीं पाएँगे, तुरंत वीडियो को पॉज कीजिए, समझिए, फिर वीडियो को समझ समझ के लिखिए, ठीक है? चलिए इसको हटाया जाए। ओके, तो हमारा यहाँ पर क्या करना है, यहाँ से हम लिखते हैं पार्ट को। अच्छा, सबसे पहले हमें दिख रहा है ये मास और ये मास कैंसिल हो जाएगा, ठीक है? जो हमारे पास बचा वो लिखते हैं। P one by rho equals to P two by, अच्छा इक्वल्स टू का साइन नहीं, यहाँ पे माइनस का साइन है, तो minus P two by rho equals to क्या आ गया, यहाँ से देखिए, यहाँ से आ गया आपका ये जो we to का स्क्वायर बाई टू, ये क्या किए हम डिस्ट्रीब्यूट कर दिए दोनों में, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाया अपना फिर से, माइनस वी वन का स्क्वायर बाई टू, ये लगेगा ना, ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, कि चूंकि एक ब्रैकेट के अंदर क्लोज है दोनों पार्ट, ठीक है, तीन पार्ट होता, चार पार्ट होता, पांच पार्ट होता, एक ब्रैकेट के अंदर क्लोज होगा तो वो क्या होगा, सभी के साथ मल्टीप्लाई में लगता है, होगा, ठीक है। तो यहाँ से अब आपका ये तो हम क्या किए, पहले ही ऑलरेडी आपका डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ यूज कर दिए, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये क्या आ जाएगा, देखिए प्लस लगेगा, प्लस का जी एच वन और फिर यहाँ पे माइनस का जी एच टू, ठीक है। अच्छा यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, तो टू और यहाँ पे वन कर देंगे, ठीक। अब हम क्या करेंगे, वन वाले को वन के साथ, टू वाले को टू के साथ रखेंगे, ठीक है। तो वन वाला यहाँ पे आ जाएगा, तो P one by rho plus यहाँ पे आ जाएगा, देखिए ये वाला इसके साथ, तो प्लस वी वन का स्क्वायर बाई टू और क्या आ जाएगा plus G H one by, अच्छा बाई तो कुछ नहीं लगेगा, जी एच वन, ठीक है, ओके। और यहाँ पे हम टू वाले को साथ में रखेंगे, तो ये टू वाला जो है माइनस साइन अब इस साइड आएगा तो प्लस बन जाएगा, ठीक है। तो पी टू बाय रो और फिर आपका क्या आ जाएगा यहाँ पर माइनस, अच्छा ये प्लस का ऑलरेडी है, प्लस का देखिए इसको हम इस साइड भेज रहे हैं, ठीक है, पी वन को इधर ही रहने दे रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड हम लोग भेज रहे हैं किसको, लेफ्ट हैंड वाले को राइट हैंड साइड भेज रहे हैं, ठीक है। ऑलरेडी ये तो प्लस में है we to, तो we to को जो कुछ करने का जरूरत नहीं है, एज it is लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पे ये भी प्लस में है जी एच टू, ठीक है, क्लियर है इतना बात। अब आपको देखिए यहाँ पे करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा काम, कुछ करना ही है, प्रूफ हो गया आपका बेसिकली। एक लाइन यहाँ पे बस आपको लिखना है यहाँ पर कि आपको पता है, देखिए क्या पता है कि देखिए आप हमेशा जानते हैं कि फाइनल माइनस इनिशियल करने से हमारे पास नेट आता है या फिर आपका टोटल आता है, आता है तो ठीक है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं ये जो है हमारा पी टू, ये क्या है, इस तरफ जो है आपका पॉजिटिव है, तो हम इसको क्या करेंगे, इसको पॉजिटिव ही रहने देंगे और हम लोग इस टर्म को इस तरफ भेजेंगे, ठीक है, देखते जाइएगा। तो यहाँ पे आपका हो गया P two by rho minus P one by rho, ठीक है, और प्लस we to का square by two minus V one का square by two plus G H two minus G H one, और ये पूरा जीरो, ये सभी को हम इस साइड भेज दिए तो जीरो ही होगा, ठीक है।
अब आपका एक लाइन और लिखना है और ये प्रूव हो गया। ऑलरेडी ये प्रूव हो चुका है, ठीक है। देखिए तो यहाँ ज़ीरो इक्वल टू क्या आ गया, पी बाई रो हो गया, प्लस वी बाई टू हो गया, प्लस कहाँ जी एच हो गया। तो यहाँ से हम कह सकते हैं पी बाई रो, यहाँ से हम लोग क्या कह सकते हैं कि P by rho plus V by two, ठीक है, इसको अच्छे से लिखा जाए, P by rho plus V by two plus G H equals to constant, constant, ठीक है। तो ये है हमारा, यहाँ पे देखिए स्क्वायर है, ये स्क्वायर दे देंगे, आपका छूट रहा था। तो यहाँ पर ये जो है फॉर्मूला का होता है द एंड, प्रूव हो चुका है हमारा ये फॉर्मूला। आई होप कि आप एंजॉय किए होंगे, समझ में आया होगा, ठीक है। समझ में आया होगा ना तो लाइक कर दीजिएगा, subscribe कीजिए हमारे चैनल को, सो that कि जो आगे के नेक्स्ट वीडियोस हैं जो आप तक सबसे पहले पहुंचे, उसके लिए आप नोटिफिकेशन को आप Bell icon को प्रेस कर दीजिएगा नोटिफिकेशन के लिए, ताकि जब भी वीडियोस अपलोड हो वो आपको पता चल जाए, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए take care, thank you so much.